हेलो फ्रेंड्स, आज का जो सेशन लेके आए हैं इस सेशन में हम लोग एक बार फिर से SSC GD के लिए प्रीवियस ईयर सेट को कवर करेंगे। और आज जो सेट लेके आए हैं ये है सेट नंबर थ्री, दस एक दो हज़ार तेईस शिफ्ट थ्री का क्वेश्चन जो है हम लोग कवर करेंगे। Gk GS और हिंदी का जो क्वेश्चन होगा उसको हम लोग देखेंगे। और फ्रेंड्स, इससे पहले का जो दो वीडियो अपलोड किए हैं, अगर आप लोग उस दोनों वीडियो को नहीं देखें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया, आप लोग यहाँ से देख लीजिए, या फिर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में भी जाके आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं, अलग से प्लेलिस्ट बना दिया गया है। और pdf के लिए हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। telegram channel का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहाँ से उसको ज्वाइन कर लीजिए और उसके बाद वहाँ से इसका pdf download करके रिवीजन भी कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वीडियो जो अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास जल्द से जल्द पहुंचेगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं दस एक दो हज़ार तेईस शिफ्ट थ्री का क्वेश्चन। तो इसमें जो सबसे पहले जो यहाँ पे हो जाएगा, देखिए सामान्य ज्ञान एवं सामान्य जानकारी का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस से जो है ये शुरू किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा इक्कीस। और देखिए इसमें कह रहा है कि भारतीय संविधान में अस्पृश्यता का निषेध का प्रावधान किस अनुच्छेद में शामिल है, किस अनुच्छेद में शामिल है? सही आंसर इसका हो जाएगा, देखिए ये अनुच्छेद सत्रह में जो है शामिल है अस्पृश्यता का निषेध। तो ऑप्शन नंबर जो दो दिया गया है इस क्वेश्चन का यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न जो है, इस प्रश्न को देख लीजिए, प्रश्न नंबर हो जाएगा बाईस। प्रश्न नंबर जो है बाईस है, देखिए इस पे कह रहा है कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में जब मैग्नीशियम को जलाया जाता है तो उसके लौ का रंग कैसा होता है, उसके लौ का रंग जो है वह कैसा होता है? तो उसके लौ का रंग जो है फ्रेंड्स श्वेत यानी कि उजला वाइट हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो तीन दिया गया है इस क्वेश्चन का सही आंसर है। और उसके बाद जो अगला प्रश्न है इसमें देखिए, इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक को उनकी सैन्य उपलब्धियों के कारण भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे तीन, यानी कि माफ़ कीजिएगा तीन नहीं बल्कि चार, समुद्रगुप्त जो है इसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो चार दिया गया बिल्कुल सही आंसर इसका हो जाएगा। और चलिए अब अगला प्रश्न जो हो जाएगा इसमें प्रश्न नंबर चौबीस, इसको देखेंगे। देखिए प्रश्न नंबर जो चौबीस दिया गया है फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि ई कृष्ण अय्यर का संबंध किस नृत्य शैली से है? ई कृष्ण अय्यर का संबंध जो है वह किस नृत्य शैली से है? तो इनका संबंध जो है भरतनाट्यम से हो जाएगा। ठीक है, भरतनाट्यम ऑप्शन नंबर जो चार दिया गया है। कह रहा है कि भारत में प्रत्येक कितने वर्ष में एक बार जनसंख्या गणना की जाती है, कितने वर्षों के बाद? तो यह होता है प्रत्येक दस वर्ष के बाद। तो ऑप्शन नंबर तीन जो दिया गया है देखिए इसका बिल्कुल सही आंसर है। और चलिए अगला प्रश्न जो दिया गया देखेंगे, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश लुसोफानिया खेलों का हिस्सा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा देश लुसोफानिया खेलों का हिस्सा नहीं है? तो वह देश है जर्मनी, जो कि ऑप्शन नंबर दो में इसका बिल्कुल सही आंसर दिया गया है। और जो अगला प्रश्न है इसमें कह रहा है कि भारत में रेडियो प्रसारण 1923 में आ, किसके द्वारा शुरू किया गया था? भारत में रेडियो प्रसारण 1923 में किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो ये शुरू किया गया था रेडियो क्लब ऑफ बॉम्बे के द्वारा। रेडियो क्लब ऑफ बॉम्बे के द्वारा जो है उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में भारत में रेडियो प्रसारण शुरू किया गया था। ऑप्शन नंबर जो एक दिया है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में भी इसको लाइक और शेयर जो है जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर जो 28 दिया गया, देखिए इसमें कह रहा है कि भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद चुनावों के अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण के बारे में बताता है? तो वह हो जाएगा देखिए अनुच्छेद 324। अनुच्छेद 324 जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर जो है हो जाएगा। और अगला प्रश्न में कह रहा है कि नवंबर 2022 तक की स्थिति के अनुसार निम्नलिखित में से कौन दिल्ली भारत का उपराज्यपाल है? इस क्वेश्चन का सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा देखिए विनय कुमार सक्सेना जो है ये वर्तमान में दिल्ली के उपराज्यपाल है, एलजी। ऑप्शन नंबर जो दो दिया गया है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर है। और अगले प्रश्न में कह रहा है कि राष्ट्रीय आय की गणना करते समय किसको एक कारक के रूप में लिया जाता है? राष्ट्रीय आय की गणना करते समय किसको एक कारक के रूप में लिया जाता है? तो यह लिया जाता है निर्यात को, ठीक है, एक्सपोर्ट। ऑप्शन नंबर जो तीन दिया गया है इसका बिल्कुल सही आंसर है। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार असम में देवी कामाख्या के मासिक धर्म की अवधि को चिन्हित करता है? तो चलिए पहले इसका ऑप्शन देख लीजिए। देखिए यहाँ जो ऑप्शन दिया गया है इस हिसाब से इसका जो सही आंसर प्रश्न नंबर इकतीस का हो जाएगा वो हो जाएगा देखिए अम्बुबाची मेला इसको कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो चार दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया है इसमें कह रहा है कि आ, किस उद्योग में ट्रांजिस्टर सेट से लेकर टेलीविज़न तक उत्पादों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है? किस उद्योग में? तो यह है इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न जो दिया है इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित चार विकल्पों में से तीन सिलेंट्रेटा फाइलम के उदाहरण है और इस प्रकार वे एक समूह बनाते हैं। इनमें से कौन सा एक इस समूह में शामिल नहीं है? कौन सा एक इनमें एक शामिल नहीं है? तो वह देखिए लीवर फ्लूक जो है यह इसमें शामिल नहीं होगा। ऑप्शन नंबर जो दो दिया गया है इस क्वेश्चन का सही आंसर है। और अगला प्रश्न जो दिया है इसमें देखिए इसमें कह रहा है कि 25 जून 2015 को आ, किसको लॉन्च किया गया जिसका उद्देश्य वर्ष 2022 तक शहरी क्षेत्रों में सभी के लिए आवास उपलब्ध कराना है? किसको जो है लॉन्च किया गया था? सही आंसर इसका हो जाएगा देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी जो लॉन्च किया गया था। तो ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित किस स्थान पर जून 2021 में इंडियन ग्रैंड प्रिक्स फोर का आयोजन किया गया था? कहाँ पे इसका आयोजन किया गया था? तो ये जो है लुधियाना में इसका आयोजन हुआ था। ऑप्शन नंबर दो जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है कि एक बहते हुए पानी में एक अवरोध है जो प्रवाह की, प्रवाह को बाधित, निर्देशित या धीमा करता है, अक्सर एक जलाशय, झील या अवरोध का निर्माण करता है। खाली जगह पे क्या हो जाएगा? तो वहाँ पे जो है देखिए बांध हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा? बांध हो जाएगा। एक बांध बहते हुए पानी में एक अवरोध है जो प्रवाह को बाधित, निर्देशित या धीमा करता है, अक्सर एक जलाशय, झील या अवरोध का निर्माण करता है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? बांध, ऑप्शन नंबर दो होगा। अगला प्रश्न है, देखिए कह रहा है कि 2018 में भरतनाट्यम में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार किसे किसने जीता है? किसने जीता है? तो चलिए पहले इसका ऑप्शन देख लीजिए यहाँ पे, और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर दो, राधा श्रीधर ने जीता है, ऑप्शन नंबर जो दो है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न जो दिया गया है इस प्रश्न को देखेंगे। प्रश्न नंबर जो अड़तीस है, देखिए इसमें कह रहा है, कह रहा है कि मार्च 2022 में किस केंद्रीय मंत्री ने India water peace pilot scale startup challenge launch किया? किस केंद्रीय मंत्री ने लॉन्च किया इसे? तो इसे जो है देखिए हरदीप सिंह पुरी जो है इनके द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो चार दिया है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और अगले प्रश्न में दिया गया है, कह रहा है कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक संगठन आ, खाली जगह है, कह रहा है कि जिसने हिंदू धर्म में सुधार का प्रयास किया की स्थापना की। आ, कौन से संगठन की स्थापना जो है इनके द्वारा किया गया था? तो उस संगठन का नाम था आर्य समाज, ठीक है, आर्य समाज। ऑप्शन नंबर एक जो दिया गया है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगला प्रश्न जो दिया है इसको देख लीजिए। इसमें कह रहा है कि आरबीआई के अनुसार 1980 के दशक में भारत की जीडीपी में सेवा क्षेत्र की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत थी? 1980 के दशक में जो है पूछा जा रहा है यहाँ पे, तो सही आंसर अड़तीस दशमलव छः प्रतिशत हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो दो दिया गया है, ठीक है। और फ्रेंड्स अब यहाँ से जो है हम लोग हिंदी का क्वेश्चन देखेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर जो इकसठ दिया गया है, क्वेश्चन नंबर इकसठ देखिए इसमें क्या रहा है, कह रहा है कि नव्या ने सुमति की बहुत भर्त्सना की, उक्त वाक्य में प्रयुक्त भर्त्सना के स्थान पर उसके विलोम शब्द का प्रयोग निम्न में से किस वाक्य में किया गया है, किस वाक्य में किया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर देखिए यहाँ पे चार, यानी कि नव्या ने सुमति की बहुत प्रशंसा की, ऑप्शन नंबर जो चार दिया है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है इसमें क्वेश्चन नंबर हो जाएगा बासठ। और देखिए इसमें क्या रहा है कि कि वाक्य में रेखांकित शब्द को दिए गए शब्दों में से उचित शब्द से बदलें। वाक्य है भरत को कैकेयी की करनी का करुणा हुई, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर एक क्षोभ हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो एक दिया गया है। नेक्स्ट दिया गया कह रहा है कि निम्नलिखित वाक्यांश के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द कौन सा है, और वाक्यांश है बिना स्वार्थ के कार्य करने वाला, इसके लिए जो है एक उपयुक्त सार्थक शब्द चुनना है, तो इसका सार्थक शब्द हो जाए हो जाएगा वो हो जाएगा निस्वार्थी। बिना स्वार्थ के कार्य करने वाले को क्या कहा जाता है? निस्वार्थी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो तीन दिया है इसका बिल्कुल सही आंसर है। निम्नलिखित वाक्यों में रिक्त स्थान की पूर्ति उचित एकार्थी शब्द युग्म से करें। और देखिए इसमें जो दिया गया है, दिया गया है यहाँ पे देखेंगे, साहसी व्यक्ति खाली जगह दिया गया है, कह रहा है कि हो जाता है, कछुआ चरजीव है। तो राइट आंसर जो इसका हो जाएगा वो हो जाएगा देखिए अभय उभय हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे अभय हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे उभय हो जाएगा। यानी कि साहसी व्यक्ति अभय हो जाता है, कछुआ उभयचर जीव है। तो ऑप्शन नंबर जो चार दिया गया है देखिए बिल्कुल सही आंसर इसका हो जाएगा। और उसके बाद जो अगला प्रश्न है इसमें देखिए प्रश्न नंबर पैंसठ, इसमें कह रहा है, कह रहा है कि लेने के देने पर ना मुहावरे का उचित अर्थ क्या होगा। लेने के देने पर ना मुहावरे का उचित अर्थ जो है पूछा जा रहा है यहाँ पे, तो लाभ के बदले हानि जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही है। वर्तनी की दृष्टि से दिए गए वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। दिया है पूर्ण स्वस्थ के लिए, पूर्ण, पूर्ण स्वस्थ के लिए शुद्ध आहार विहार आवश्यक है। सही आंसर जो इसका हो जाएगा वो हो जाएगा देखिए पूर्ण स्वस्थ, ऑप्शन नंबर जो दो दिया गया है। वर्तनी की दृष्टि से कह रहा है कि दिए गए वाक्य अशुद्ध भाग का चयन करना। यहाँ पे जो पूर्ण स्वस्थ यहाँ जो दिया गया है ये जो है देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे स्वस्थ नहीं बल्कि यहाँ पे स्वास्थ्य होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे क्या होना चाहिए, तो स्वास्थ्य होना चाहिए, इसलिए। अब चलिए अगला प्रश्न जो दिया है इसको देख लीजिए। कह रहा है कि निम्न में से कौन सा शब्द हाथ शब्द का पर्यायवाची शब्द इनमें से नहीं है, वह कौन सा शब्द है। तो इसमें देखिए जो दंत दिया गया है ये हाथ का पर्यायवाची नहीं है। ठीक है, ये हाथ का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और अगले प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो इसमें जो आप कब आए जो दिया है देखिए ऑप्शन नंबर दो में ये यहाँ पे शुद्ध वाक्य हो जाएगा। देखेंगे अगला प्रश्न फ्रेंड्स कह रहा है कि हिमालय की चोटियां तो खाली जगह दिया है करती है, वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति उचित मुहावरे द्वारा कीजिए। तो इसका जो उचित मुहावरा हो जाएगा यहाँ पे आसमान से बातें करती है, यहाँ पे क्या हो जाएगा आसमान से बातें करती है। ऑप्शन नंबर जो तीन दिया है बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न में है कि वह धन जो आधिकारिक रूप से राज्य को मिलता हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा। वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा, तो वह शब्द है राजस्व। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर। अब चलिए अगला प्रश्न जो है इस प्रश्न को देख लीजिए। देखिए इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित विकल्पों में से किस एक वाक्य में संख्यावाचक विशेषण का उचित प्रयोग नहीं किया गया है। तो इसमें जो नहीं प्रयोग किया गया वह है कि नव्या के काले बाल हैं, इसमें ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि किसी पदार्थ या राज्य का दूसरे पदार्थ या राज्य में मिल जाना वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा कौन सा, एक शब्द होगा कौन सा, तो वह शब्द है विलय शब्द, यानी कि ऑप्शन नंबर जो तीन दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा शब्द कुबेर शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है? वह कौन सा शब्द है जो कि कुबेर शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो देखिए मुनि जो है यह कुबेर शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं होगा। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका बिल्कुल सही है। और नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा एक वाक्य प्रश्नवाचक सर्वनाम से संबंधित नहीं है, वह कौन सा वाक्य है? तो फ्रेंड्स वह वाक्य है, देखिए किसी ने जोर से चित्कार की, किसी ने जोर से चित्कार की। ऑप्शन नंबर जो चार दिया है बिल्कुल सही हो जाएगा। देखेंगे फ्रेंड्स अगला प्रश्न, देखिए कह रहा है कि दिए गए वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। और सेंटेंस है, एक मेरे प्रिय मेधावी छात्र ने अच्छा नाम कमाया। तो देखिए अशुद्ध जो यहाँ पे भाग हो जाएगा इसका, इस वाक्य का, वह हो जाएगा एक मेरे, यहाँ पे जो दिया गया है एक मेरे, देखिए इसमें एक मेरे नहीं होगा, यहाँ जो शुद्ध वाक्य हो जाएगा वो हो जाएगा मेरे प्रिय मेधावी छात्र ने अच्छा नाम कमाया, ये हो जाएगा। तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो चार दिया है बिल्कुल सही है। आइए फ्रेंड्स अब देखते हैं प्रश्न नंबर छिहत्तर से लेकर अस्सी तक के क्वेश्चन को। तो देखिए इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित गद्यांश में कुछ शब्दों को हटा दिया गया है, दिए गए विकल्पों की सहायता से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए और प्रत्येक संख्या के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तो इसमें जो गद्यांश पहले जो दिया गया है इसको जो है आप लोग पहले पूरा यहाँ से लेके और छिहत्तर से अस्सी तक जो है इसका पढ़ लीजिएगा। और उसके बाद जो विकल्प दिया गया है देखिए इसमें छिहत्तर नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है, देखिए इसके चार विकल्प यहाँ पे दिया गया है और छिहत्तर का जो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा फ्रेंड्स वो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, यानी कि भागदौड़ जो है वहाँ पे देखिए हो जाएगा। उसके बाद सतहत्तर में जो हो जाएगा, सतहत्तर में जो होगा वो ऑप्शन नंबर एक होगा आवश्यकताओं। अठहत्तर का जो राइट आंसर हो जाएगा, अठहत्तर का वो ऑप्शन नंबर चार बढ़ जो गया है ये हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट उन्यासी का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो ऑप्शन नंबर एक बुढ़ों, और अस्सी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर चार पर्याय हो जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन भी आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। आ, वीडियो को एक बार जरूर पूरा देखिएगा और उसके बाद कमेंट्स करके बताइएगा कि सेशन आप लोगों को कैसा लगा। तो ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।